Jan Samay news में आपका स्वागत है। मैं chandani parihar लिए चलती हूं आपको मुख्य समाचारों की ओर। रोटरी क्लब द्वारा ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन किया, रक्तदान। कियोस्कधारी मिले jalore विधायक से, व्यवसाय के लिए अन्य जगह आवंटित करने की लगाई गुहार। jalore के शिवाजी नगर विद्यालय में हुआ साइकिल वितरण का कार्यक्रम। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा तीस दिवसीय महिला ट्रेलर प्रशिक्षण का आयोजन। महावीर इंटरनेशनल के स्थापना दिवस पर ग्रेनाइट सिटी jalore शाखा द्वारा किया गया वृक्षारोपण। अपना संस्थान द्वारा sanchore में पौधारोपण कार्यक्रम। jaswantpura के सुंधा पर्वत पर ई एम टी व पायलट शिविर का समापन। jalore के मोदरान में तैंतीस के वी जी एस एस पर मर्क्यूरी लाइट बंद, टेलीफोन साल भर से बंद। ramsin के सोमता गांव की सड़क जर्जर, राहगीर हो रहे परेशान। jalore के bagra गांव के विद्यालय में मनाया मतदाता जागरूकता दिवस, वहीं साकरना में साइकिलें वितरित कर रैली निकाली। जी एस टी को लेकर sayla व्यापारियों ने सौंपा ज्ञापन। विजयवाड़ा विद्यालय में कनक दुर्गा समिति एवं लॉयंस क्लब ने दी फीस। चौबीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को jalore में होगा पीर श्री शांतिनाथ जी महाराज के नाम विशाल जागरण का आयोजन। थ्री बी में हटाएं शिक्षकों की नियुक्ति की मांग को लेकर मिले जिला प्रमुख व जिला शिक्षाधिकारी से। अब समाचार विस्तार से। रोटरी क्लब द्वारा ब्लड डोनेशन का कैंप आयोजन हुआ, किया रक्तदान। jalore सार्वजनिक अस्पताल में आज बुधवार को रोटरी क्लब द्वारा ब्लड डोनेशन कैंप का आयोजन हुआ। कैंप में रोटरी सदस्य एवं सहयोगियों ने रक्तदान किया। इस अवसर पर jalore पुलिस अधीक्षक विकास sharma, पूर्व विधायक रामलाल मेघवाल की उपस्थिति रही। कैंप में पुलिस अधीक्षक द्वारा पोलियो मिटाओ पोस्टर का भी विमोचन किया गया। रक्तदान में क्लब अध्यक्ष महेंद्र मुणोत, राजेंद्र जैन, सी पी पुरोहित, पुनमाराम सोलंकी, जितेश sharma, ललित सोलंकी एवं अन्य समाजसेवी बंधुओं ने भाग लिया। ब्लड डोनेशन कैंप में वरिष्ठ रोटेशियन मोहन पराशर, कानाराम परमार, नींबाराम सोलंकी, सचिव डूंगर सिंह मंडलावत एवं उमाकांत गुप्ता उपस्थित थे।
कियोस्कधारी मिले jalore विधायक से, व्यवसाय के लिए अन्य जगह आवंटित करने की लगाई गुहार। jalore नगर परिषद द्वारा अतिक्रमण के नाम पर कियोस्कों को तोड़ने पर रुष्ट कियोस्कधारी आज jalore विधायक अमृता मेघवाल से मिल उन्हें अपने लिए अन्य स्थान दिलाने की मांग की। कियोस्कधारियों ने अपना गुस्सा जताते हुए विधायक से कहा कि प्रशासन उनकी नहीं सुन रहा, जबकि कियोस्कों को तोड़ना अनुचित था। कियोस्कधारियों का कहना है कि जब परिषद स्वयं ने ऐसी जगह पर कियोस्कों को बनाकर दिया है जहां अतिक्रमण क्षेत्र था ही नहीं, तो फिर नगर परिषद ने अतिक्रमण बताकर ध्वस्त क्यों किया। उन्होंने अपना गुस्सा व्यक्त करते हुए बताया कि बड़े बड़े अतिक्रमणों पर प्रशासन ध्यान नहीं देता और हमारे जैसे गरीब छोटे मोटे व्यापारियों एवं हाथ ठेले, सब्जी वाले, चाय की दुकान या टैक्सी वालों को अतिक्रमण के नाम पर हटाते हैं। कियोस्कधारियों ने विधायक से मिल उन्हें कहा कि आप हमारे जनप्रतिनिधि होने के नाते आपका यह कर्तव्य है कि हमारी इस समस्या का समाधान करवाकर चंद दिनों में हमारे नगर परिषद के व्यस्ततम इलाकों में कहीं भी लॉरी कैबिन लगाने की जगह दिलवाएं, ताकि हम गरीब अपना व्यवसाय पुनः शुरू कर परिवार का भरण पोषण सुचारू कर पाएं। jalore के शिवाजीनगर विद्यालय में हुआ साइकिल वितरण का कार्यक्रम। आज बुधवार पाँच जुलाई को jalore शहर की राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय शिवाजी नगर में राज्य सरकार की योजना दूरस्थ दूरी से आने वाली बालिकाओं को साइकिल वितरण समारोह का आयोजन हुआ। आयोजन में महंत रणछोड़ भारती जी एवं jalore विधायक अमृता मेघवाल द्वारा सरस्वती माता की तस्वीर के समक्ष दीप प्रज्वलन कर शुभारंभ किया गया। डी ई ई ओ माध्यमिक द्वारा महंत का माल्यार्पण व शॉल भेंट कर स्वागत किया। वहीं संस्था प्रधान लीला चौहान ने विधायक का स्वागत माला व शॉल ओढ़ाकर किया। महंत रणछोड़ भारती जी द्वारा बच्चों को ज्ञान के साथ संस्कारी बनने की बात कही। समारोह में महंत एवं विद्यालय द्वारा उनसाठ बालिकाओं को साइकिलें वितरित की गई। समारोह में संस्था प्रधान द्वारा समारोह में आए सभी अतिथियों का आभार व्यक्त किया गया। समारोह में अध्यापिका इंदिरा, संतोष, अनिता, उर्मिला, कोसर तहसीन, पद्मा नागर, राजेश मोनिका, भाग्यवंती, अंजुबाला, पंकु सोलंकी सहित समस्त स्टाफ विद्यालय में उपस्थित थे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा तीस दिवसीय महिला ट्रेलर प्रशिक्षण का आयोजन। आज दिनांक पाँच जुलाई दो हज़ार सत्रह को स्थानीय स्तर पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा संचालित ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान आर सिटी jalore में तीस दिवसीय महिला ट्रेलर प्रशिक्षण का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें अठारह से पैंतालीस वर्ष की महिलाओं का चयन कर उनको प्रशिक्षण दिया जाएगा। इस प्रशिक्षण में विभिन्न गांवों से महिलाएं भाग लेकर कौशल ज्ञान प्राप्त कर रही हैं।
निर्देशक अशोक कुमार व्यास ने बताया कि प्रातः साढ़े नौ बजे से शाम छह बजे तक मास्टर ट्रेनर नीता राव द्वारा महिलाओं को प्रशिक्षण के गुर सिखाए जाते हैं। इस अवसर पर कार्यालय सहायक jitendra कुमार व अन्य प्रशिक्षणार्थी मौजूद थे। महावीर इंटरनेशनल के स्थापना दिवस पर ग्रेनाइट सिटी जालोर शाखा द्वारा किया गया वृक्षारोपण। महावीर इंटरनेशनल के स्थापना दिवस पर ग्रेनाइट सिटी जालोर शाखा द्वारा जालोर विधायक अमृता मेघवाल व संस्था के अंतर्राष्ट्रीय महामंत्री पुरुषोत्तम भंडारी के नेतृत्व में वृक्षारोपण कार्यक्रम का शुभारंभ मंगलवार चार जुलाई को किया गया। संस्था सचिव अंबालाल व्यास ने बताया कि चार जुलाई उन्नीस सौ पचहत्तर को महावीर इंटरनेशनल की स्थापना की गई थी। तब से संस्था संपूर्ण भारत में सेवा के कार्य में निरंतर सेवारत है। व्यास के अनुसार पर्यावरण सुरक्षा के लिए संस्था द्वारा दो सौ पौधे लगाए जाएंगे। इस अवसर पर पूर्व अध्यक्ष समेला राम माली, नेमीचंद पारख, कोषाध्यक्ष मुकेश भंडारी, छगन लोहार व नेमीचंद जैन सहित बड़ी संख्या में सदस्य उपस्थित थे। अपना संस्थान द्वारा सांचौर में पौधारोपण कार्यक्रम। सांचौर से ओम प्रकाश पवार की रिपोर्ट के अनुसार अपना संस्थान द्वारा आयोजित पौधारोपण कार्यक्रम के तहत नेहरू पार्क सांचौर में सांसद देवजी एम पटेल व उपखंड अधिकारी के नेतृत्व में पौधारोपण किया गया। इस कार्यक्रम में उपखंड अधिकारी आदित्य राजपुरोहित, तहसीलदार पीताम्बर राठी, नगरपालिका अध्यक्ष इंदिरा खोरवाल, थानाधिकारी सुखराम विश्नोई, गणपत पुरोहित, श्रवण खिलेरी, योगेश जोशी, हरिया देवासी सहित कई लोगों की मौजूदगी रही। jaswantpura के सुंधा पर्वत पर ई एम टी व पायलट शिविर का समापन। jaswantpura से महेंद्र प्रजापति की रिपोर्ट के अनुसार निकटवर्ती सुंधा पर्वत पर राज्य में संचालित एम्बुलेंस एक सौ आठ, एक सौ चार व बेस एम्बुलेंस के कर्मचारी ई एम टी का सुंधा पर्वत पर छह दिवसीय रिफ्रेशर प्रशिक्षण विशिष्ट अतिथि व अधिकारियों के सानिध्य में संपन्न हुआ। शिविर में जे वी के ई एम आर आई के जीवन वाहिनी एम्बुलेंस के विशेष प्रशिक्षित ट्रेनरों द्वारा कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया गया। इस दौरान जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर के लगभग छह सौ कर्मचारियों ने भाग लिया। प्रशिक्षण शिविर कंपनी के रीजनल मैनेजर अशोक sharma व अन्य अधिकारियों की देखरेख में संपन्न हुआ। कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि के रूप में सुंधा माता ट्रस्ट अध्यक्ष शंभू सिंह चेकला, ठाकुर महेंद्रपाल, ताराचंद जोशी, रूपाराम, चंद्र प्रकाश एवं स्वास्थ्य विभाग से अजय सिंह कड़वासरा व अन्य अधिकारी उपस्थित थे।
jalore के मोदरान में तैंतीस केवी जीएसएस पर मर्क्यूरी लाइट बंद, टेलीफोन साल भर से बंद। मोदरान से हरि सिंह की रिपोर्ट के अनुसार गांव के तैंतीस केवी जीएसएस पर लगी लाइट पिछले लंबे समय से खराब पड़ी हुई है। वहीं यहां पर लगा टेलीफोन भी वर्ष भर से बंद है। ऐसे में अगर रात्रि में बिजली का फॉल्ट हो जाता है तो यहां के कर्मचारियों को उन्हें अंधेरे में ही ठीक करना पड़ा है। ऐसी स्थिति में कभी भी कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। जबकि जानकारी के अनुसार पहले भी मोदरान जीएसएस पर हादसा हो चुका है। इसके बावजूद भी विभाग के अधिकारी यहां लगी मर्क्यूरी लाइट को ठीक करवाने के बारे में नहीं सोचते। अभी बरसात का मौसम चल रहा है, ऐसे में लाइट फॉल्ट हो जाए तो सुबह ही ठीक करना पड़ा है। साथ ही जीएसएस पर लगा टेलीफोन भी पिछले लंबे समय से बंद पड़ा हुआ है। अगर किसी बात की सूचना करनी पड़े तो उन्हें यह सुविधा भी नहीं मिल पाती। गांववासियों ने विभाग के ए ई एन व जे ई एन को इससे अवगत करवाया, किंतु विभाग इस बात को लेकर लापरवाह बना हुआ है। ramsin के सोमता गांव की सड़क जर्जर, राहगीर हो रहे परेशान। ramsin से राजू सिंह राव की रिपोर्ट के अनुसार निकटवर्ती सोमता गांव जाने वाला मार्ग लंबे समय से क्षतिग्रस्त होने से आमजन को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं यात्रियों को हिचकोले भरा सफर करना पड़ रहा है। मुड़तरा सिली से सोमता गांव का करीब चार किलोमीटर का यह क्षतिग्रस्त सड़क मार्ग पड़े गड्ढों में बारिश का पानी भर जाने से वाहन चालकों के लिए सफर जोखिम भरा हो गया है। कभी भी कोई भी दुर्घटना घट सकती है। ग्रामीणों के अनुसार ना तो सार्वजनिक निर्माण विभाग और ना ही प्रशासन इस ओर ध्यान दे रहा है। jalore के बांकरा गांव के विद्यालय में मनाया मतदाता जागरूकता दिवस। वहीं सांकरना में साइकिलें वितरित कर रैली निकाली। मतदाता जागरूकता दिवस को लेकर आदर्श राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बांकरा गांव में मतदाता जागरूकता दिवस मनाया गया। इस अवसर पर अधिकारियों ने छात्र छात्राओं को मतदाता जागरूकता पर जानकारी दी। वहीं साकरना गांव में आदर्श राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में डी एस पी दुर्ग सिंह राजपुरोहित के मुख्य आतिथ्य में एवं अतिथि गोपाल सिंह, उप जिला कलेक्टर प्रकाश अग्रवाल, प्रताप सिंह राजपुरोहित सहित ग्रामीणों की उपस्थिति में छत्तीस बालिकाओं को साइकिलें वितरित करने के बाद बृहद मतदाता पंजीकरण अभियान की रैली निकाली गई, जिसमें स्कूल बालक बालिकाओं ने मतदाताओं को जागृत किया। इस मौके पर डी एस पी दुर्ग सिंह राजपुरोहित सहित संजय सिंह, पुखराज सिंह, मुकेश सिंह, रमेश सिंह, पीयूष राजपुरोहित उपस्थित थे।
जी एस टी को लेकर sayla व्यापारियों ने सौंपा ज्ञापन। कस्बे के कपड़ा व्यापारियों ने आज बुधवार को अपने प्रतिष्ठान बंद रख जी एस टी के विरुद्ध राष्ट्रपति के नाम उपखंड अधिकारी केशव मिश्रा को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कपड़े पर जी एस टी नहीं लागू करने को कहा गया। कपड़ा व्यापारी सरकार के विरुद्ध नारे लगाते हुए ज्ञापन देने पहुंचे। इस मौके पर समस्त कपड़ा व्यापारी गण मौजूद थे। विजयवाड़ा विद्यालय में कनक दुर्गा समिति एवं लॉयंस क्लब ने दी फीस। विजयवाड़ा से पर्वत sharma की रिपोर्ट के अनुसार विजयवाड़ा के बारी स्थित Narayan English medium high school में रॉयल क्लब विजयवाड़ा एवं श्री कनक दुर्गा सेवा समिति विजयवाड़ा के तत्वाधान में जरूरतमंद दो बच्चों की वार्षिक स्कूल फीस का भुगतान किया गया। इस अवसर पर स्कूल प्रिंसिपल ने सभी का आभार व्यक्त करते हुए कहा कि आपके द्वारा भुगतान की गई राशि से बच्चों का भविष्य उज्जवल एवं कुशल बना रहेगा। कार्यक्रम में सभी बच्चों को लड्डुओं का वितरण किया गया। इस मौके पर अतिथि R C T Nagchand, Z C Sudhir Pal Reddy, P Ramesh Babu, Lions Club के अध्यक्ष विनोद कुमार जैन, सचिव वी शिव प्रसाद राव सहित लॉयंस क्लब व कनक दुर्गा सेवा समिति विजयवाड़ा के कई सदस्यगण उपस्थित थे। चौबीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को होगा jalore में पीर श्री शांतिनाथ जी महाराज के नाम विशाल जागरण का आयोजन। श्री शांतिनाथ जी टाइगर फोर्स संगठन भारत के तत्वाधान में चौबीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को jalore के सिरे मंदिर तलहटी पर विशाल जागरण का आयोजन पीर श्री गंगानाथ जी महाराज सिरे मंदिर भैरवनाथ अखाड़ा jalore के सानिध्य में होगा। इस विशाल जागरण में jalore के सुप्रसिद्ध भजन गायक जोग भारती जी द्वारा भजनों की प्रस्तुतियां दी जाएंगी। थ्री बी में हटाए शिक्षकों की नियुक्ति की मांग को लेकर मिले जिला प्रमुख व जिला शिक्षा अधिकारी से। राजस्थान शिक्षक संघ राष्ट्रीय के प्रदेश उपाध्यक्ष शिवदत्त आर्य व राजस्थान राज्य कर्मचारी महासंघ के जिलाध्यक्ष दलपत सिंह आर्य ने जिला प्रमुख बने सिंह गोहिल एवं जिला शिक्षाधिकारी प्रारंभिक के रामकृष्ण मीणा से मुलाकात कर माध्यमिक व उच्च माध्यमिक विद्यालयों से थ्री बी में हटाए गए इक्यानवे शिक्षकों की नियुक्ति के आदेश जारी करवाने का आग्रह किया। जिला प्रमुख व जिला शिक्षाधिकारी ने कार्य करवाने का आश्वासन दिया। और अंत में मौसम विज्ञान की जानकारी में jalore शहर का आज का तापमान अधिकतम बत्तीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम छब्बीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। जन समय की न्यूज में आज इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे नई खबरों के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। जय भारत, जय jalore.